नमस्कार साथियों, आरपीएससी ने अपने result की सीरीज में फर्स्ट ग्रेड का जो है ECONOMICS सब्जेक्ट का result जारी कर दिया है। अब देखिए हम इस result के analysis को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि ECONOMICS में किस प्रकार का सिनेरियो रहा। अगर हम बात करें ECONOMICS सब्जेक्ट को ग्रुप बी में शामिल किया गया था और इस सब्जेक्ट के लिए जो एग्जाम है देखिए वो 15 अक्टूबर 2022 को जीके का पेपर हुआ था और 16 अक्टूबर 2022 को ECONOMICS सब्जेक्ट का पेपर हुआ था। अगर हम देखें कि जब वैकेंसी आई थी तो उसमें बासठ पोस्ट थी। बासठ पोस्ट के अंदर देखिए 142 कैंडिडेट का जो है वो Provisional लिस्ट में रोल नंबर प्रकाशित हुआ है। इन सभी 142 कैंडिडेट को हार्दिक शुभकामनाएं। अब देखिए हम यहाँ पे पूरा ओवरव्यू देखते हैं। देखिए अगर हम देखें बासठ जो पोस्ट थी, इन बासठ पोस्ट के अगर हम दुगुने अभ्यर्थी देखें तो देखिए ये 124 अभ्यर्थी होते हैं। लेकिन गौर करें तो यहाँ पर 18 अभ्यर्थी ज़्यादा हैं, 142 कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। वही पॉसिबिलिटी यही है कि किसी किसी अंक पर एक से अधिक अभ्यर्थी अवेलेबल है। अब देखिए अगर हम देखें कि ये जो बासठ पोस्ट है उनका क्लासिफिकेशन किस प्रकार था। अब अगर जब आप चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करना ना भूलें। लाइक करते हैं तो देखिए मुझे भी अच्छा लगता है। कमेंट्स करें, अच्छा जो भी आपके विचार हों वो कमेंट्स करें, बस भाषा शैली का ध्यान रखें, अपशब्द ना लिखें और किसी पर निजी कमेंट ना करें। आप अपने विचार जो भी सकारात्मक हैं, नकारात्मक हैं, अच्छे शब्दों का प्रयोग करते हुए भाषा शैली को ध्यान में रखते हुए आप अपने विचार लिख सकते हैं। अब देखिए अगर हम देखें कि ECONOMICS जो सब्जेक्ट है इसमें टोटल पोस्ट बासठ थी, 62 थी, तो जनरल कैटेगरी में 22 सीटें थी। इन 22 सीटों में अगर हम देखें तो जनरल कैटेगरी की जो सामान्य सीट थी वो 15 थी, सामान्य महिला की सीट 5 थी, महिला में विडो कैटेगरी में एक सीट और डिवोर्सी की एक सीट थी। अगर जनरल कैटेगरी की और सामान्य महिला की यानी जनरल कैटेगरी में सामान्य सीटें और सामान्य महिला की सीटों पर cut off देखें तो 327.17 अंकों पर यह cut off रही है। प्रतिशत में बात करें तो बहत्तर पॉइंट सात जीरो, seventy two point seven zero percent पर यह cut off रही है। अगर हम देखें तो देखिए cut off एक अच्छी कट ऑफ रही है ये, क्योंकि ये दुगुने अभ्यर्थियों की cut off है। अभी तो ये cut off बढ़ेगी, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय ये cut off देखिए बढ़ेगी, क्योंकि सीटें तो सिर्फ बासठ हैं।
विडो कैटेगरी में देखें तो 222.95 अंकों पर यह कट ऑफ रही है, यानी कि उनचास पॉइंट पाँच चार प्रतिशत पर यह कट ऑफ रही है। डिवोर्सी कैटेगरी में ये काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि हम विडो कैटेगरी के कंपेयर करें तो दो सौ अट्ठावन पॉइंट तीन सात अंकों पर यह कट ऑफ रही है, यानी कि सत्तावन पॉइंट चार एक प्रतिशत कट ऑफ रही है। वहीं अगर हम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में बात करें तो ईडब्ल्यूएस में यहाँ पर देखिए सात सीटें थी, सात में हम जनरल कैटेगरी में यानी ईडब्ल्यूएस की सामान्य सीट और ईडब्ल्यूएस में सामान्य महिला की सीटों का विभाजन किया गया था। यहाँ पर विडो और डिवोर्सी की सीटें अवेलेबल नहीं थी, तो सामान्य सीट ईडब्ल्यूएस में पाँच और वहीं सामान्य महिला की सीटें दो, इन पर जो कट ऑफ रही है वो तीन सौ पाँच पॉइंट एक आठ अंकों पर रही है, यानी कि सड़सठ पॉइंट आठ एक प्रतिशत, ठीक है, ये कट ऑफ रही है। वहीं एससी कैटेगरी की बात करें, एससी कैटेगरी में दस सीटें थी। एससी कैटेगरी की जो सामान्य सीट वो सात थी, सामान्य महिला की सीटें दो थी और विडो कैटेगरी में एक सीट थी। डिवोर्सी में यहाँ भी सीटें अवेलेबल नहीं थी। जनरल कैटेगरी में देखिए दो सौ बहत्तर पॉइंट छह दो, यानी सामान्य और सामान्य महिला दोनों की सेम कट ऑफ रही है, दो सौ बहत्तर पॉइंट छह दो अंकों पर रही है, यानी कि साठ पॉइंट पाँच आठ प्रतिशत पर। वहीं अगर हम देखें विडो कैटेगरी के अंदर यहाँ पर एन ए लिखा है, एन ए का मतलब है यहाँ पर ड्यू टू मिनिमम क्वालिफिकेशन जो कैंडिडेट है वो नॉट एलिजिबल हुए हैं, नॉट एप्लीकेबल हैं। वहीं अगर हम एसटी कैटेगरी की बात करें, एसटी कैटेगरी में देखिए सात सीटें थी, एसटी की सामान्य सीट और एसटी की महिला सीट, इस पर जो सामान्य सीट थी वो पाँच थी और जो महिला सीट थी वो दो थी। इन पर एक ही कट ऑफ रही है, यानी दो सौ अट्ठावन पॉइंट तीन चार अंक रही है। अगर हम प्रतिशत में देखें तो सत्तावन पॉइंट चार जीरो प्रतिशत पर यह कट ऑफ रही है। फिर हम बात करते हैं ओबीसी। ओबीसी में देखिए तेरह सीटें थी। ओबीसी में जो ओबीसी सामान्य सीट नौ, ओबीसी महिला की तीन और ओबीसी में विडो कैटेगरी की एक सीट थी। अब देखिए एसटी में भी देखिए विडो और डिवोर्सी की नहीं है, ओबीसी में डिवोर्सी कैटेगरी की सीट नहीं है। अगर हम यहाँ पर बात करें सामान्य ओबीसी की सामान्य और सामान्य महिला ओबीसी महिला की जो है उस पर कट ऑफ तीन सौ दस पॉइंट एक एक अंकों पर रही है, यानी कि अड़सठ पॉइंट नौ एक प्रतिशत। अगर हम विडो कैटेगरी की बात करें ओबीसी में तो एक सौ सत्तासी पॉइंट चार सात अंकों पर ये कट ऑफ रही है। प्रतिशत में देखें तो इकतालीस पॉइंट छः छः प्रतिशत पर ये कट ऑफ रही है। एमबीसी के दे-, अंदर देखिए एमबीसी कैटेगरी में तीन सीटें थी और सामान्य एमबीसी की सामान्य सीट दो और एमबीसी की सामान्य महिला की सीट एक। विडो और डिवोर्सी कैटेगरी में यहाँ भी सीटें अवेलेबल नहीं थी।
तो इन सीटों पर देखिए जो सामान्य सीट थी उस पर दो सौ चौरानवे पॉइंट दो छह अंकों पर ये कट ऑफ रही है, यानी कि पैंसठ पॉइंट तीन नौ प्रतिशत। वहीं सामान्य इसमें एमबीसी जो महिला की सीट है, जो कि सामान्य महिला की सीट है, वो दो सौ आठ पॉइंट जीरो आठ अंकों पर कट ऑफ रही है, ये छियालीस पॉइंट दो चार प्रतिशत होते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पर एक नई चीज हमें देखने को मिलती है। बासठ सीटें थी, बासठ सीटों में सिर्फ एक सीट पर, एससी की एक सीट पर कैंडिडेट अवेलेबल नहीं हुए हैं। बाकी सभी सीटों पर यानी कि इकसठ सीटों पर कैंडिडेट अवेलेबल हैं। अगर हम इकसठ के दुगुने करें तो ये होते हैं एक सौ बाईस, और एक सौ बाईस का भी अगर हम दुगुना देखें, ठीक है, दुगुने होते हैं एक सौ बाईस, एक सौ बाईस से भी देखें तो बीस कैंडिडेट यहां पर ज्यादा हो रहे हैं, क्योंकि सिर्फ इस एक सीट पर यहां पर कैंडिडेट अवेलेबल नहीं है। ये तो बात थी अपनी जो नॉर्मल जो कैटेगराइज किया जाता है सीटों का। वहीं अब अगर हम हॉरिजॉन्टल क्लासिफिकेशन देखें तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में देखिए एक्स सर्विसमैन की जो कट ऑफ है वो दो सौ दस पॉइंट जीरो छह अंकों पर रही है, यानी कि छियालीस पॉइंट छह आठ अंकों पर ये कट ऑफ रही है। वहीं अगर हम फिजिकल हैंडीकैप्ड की कैटेगरी की बात करें तो फिजिकल हैंडीकैप्ड में देखिए दो कैटेगरी पर सीटें अवेलेबल थी, उनमें से एक कैटेगरी के अंदर दो सौ छियासठ पॉइंट दो छह अंकों पर यह कट ऑफ रही है, यानी कि उनसठ पॉइंट एक छह प्रतिशत पर। वहीं एक कैटेगरी के अंदर जो है कैंडिडेट अवेलेबल नहीं हो पाए हैं। इस प्रकार से ये इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट का देखिए हमने एक प्रयास किया है कि किस प्रकार से कैंडिडेट अवेलेबल हुए हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते रहेंगे हम इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।